हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Upbright Education पे। तो दोस्तों ये इस चैनल की पहली वीडियो है, इस पे हम आपको यूके ट्रिपल एस सी और UKPCS से लेकर जितने भी सिलेबस है वो आपको हम यहाँ पे फ्री कंटेंट देने वाले हैं पूरा। तो इसी क्रम में आज जो आज की हमारी पहली वीडियो है वो हम उत्तराखण्ड की ज्योग्राफी से शुरू कर रहे हैं। और उत्तराखण्ड की ज्योग्राफी में जो हमारा पहला टॉपिक है वो है आपका उत्तराखण्ड की भौगोलिक स्थिति। चलो दोस्तों शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा अक्षांश और देशांतर पे, यानी कि लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड पे। अक्षांश यानी कि लैटिट्यूड और देशांतर यानी कि लॉन्गिट्यूड, ठीक है। तो सबसे पहले हम अक्षांश पे बात करते हैं, यानी कि लैटिट्यूड पे। तो देखो ये आपको एक लाइन दिख रही है इस वाले सर्कल में, ऊपर वाले सर्कल में, बीच सबसे जो बीच में है ये है आपकी जीरो डिग्री पे, ठीक है। ये लाइन आपकी कहलाती है आपकी भूमध्य रेखा। क्या कहलाती है आपकी? भूमध्य रेखा, ठीक है। तो ये क्या करती है भूमध्य रेखा, यानी कि इक्वेटर, भूमध्य रेखा। इक्वेटर क्या करती है, हमारे अर्थ को दो भागों में डिवाइड करती है, उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। अब देखो जो दो और लाइनें दिख रही होंगी अलग, तो देखो ये जो नॉर्थ साइड है 23 एंड हाफ डिग्री, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ये आपकी कहलाती है कर्क रेखा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। नीचे वाली साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ सॉरी साउथ की साइड कहलाती है आपकी मकर रेखा। जो दक्षिण की साइड साढ़े तेईस डिग्री पे है वो आपकी कहलाएगी मकर रेखा, ठीक है। तो ये अक्षांश क्या होते हैं, जो सारे अक्षांश होते हैं टोटल वो होते हैं एक दूसरे के पैरेलल। तो ये अक्षांश किस काम आते हैं, ये अक्षांश आते हैं दूरी मापने के काम। अब जो हमारा इंडिया है वो है हमारा नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में। तो आपने सुना होगा कि जो कर्क रेखा है वो भारत के आठ राज्यों से जाते हैं, यानी कि जो इंडिया है वो इस कर्क रेखा पे है, ठीक है, इस कर्क रेखा के ऊपर नीचे, ठीक है। अब ये मैंने बोला ये जो अक्षांश रेखाएं हैं वो किस काम आती हैं, ये काम आती है हमारा दूरी नापने की, यानी डिस्टेंस नापने की। देखो जैसे ये जीरो डिग्री है ये वाली लाइन इक्वेटर, इसके नीचे मैंने एक और इसके पहले एक लाइन मार दी, ये मान लो, ठीक है। तो ये मान लो ये वन डिग्री हो गया। अब दो अक्षांश के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, वो होती है आपकी 111 किलोमीटर। यानी इसमें अगर जीरो डिग्री से वन डिग्री पे जाऊंगा तो टोटल कितनी दूरी चलूंगा मैं, 111 किलोमीटर, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन था ये इस बार के वीडियो के एग्जाम में भी आया था, ठीक है, 2021 के। तो ये जो है 111 किलोमीटर यह है दो अक्षांशों के बीच की दूरी, ठीक है। यानी कि अगर मैं जीरो डिग्री से वन डिग्री पे जाऊंगा तो कितनी डिस्टेंस चलूंगा मैं, मैं चलूंगा आपका 111 किलोमीटर, ठीक है।
अब देखो, अब मैं बात करता हूँ थोड़ा देशांतर की, ठीक है। अब देशांतर क्या होते हैं, मान लो ये जीरो डिग्री देशांतर है, तो देशांतर भी हमारी अर्थ को दो भाग में डिवाइड करता है, एक ईस्ट साइड और एक वेस्ट साइड, ठीक है। जो भारत है वो ईस्ट साइड में, ठीक है। अब देशांतर क्या होता है, देखो देशांतर क्या होता है, ये एक ध्रुव से निकल के दूसरे ध्रुव पर खत्म होते हैं, देखो ऐसे, ठीक है। ये लाइन ये एक पॉइंट से निकल के दूसरे पॉइंट पे जाती है, ठीक है, ये ऐसे करके। तो ये देशांतर आते किस काम है, देशांतर आते हमारे समय नापने के काम। देखो जो ये जीरो डिग्री देशांतर है, इस लाइन को कहते हैं ग्रीनविच लाइन, ठीक है, क्योंकि ये लंदन के ग्रीनविच शहर से निकलती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं ग्रीनविच लाइन। और यहीं से क्या होता है, पूरे वर्ल्ड का टाइम सेट होता है, ठीक है। अब देखो दो देशांतरों के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, तो दो देशांतरों के बीच की जो डिस्टेंस होती है यानी कि जीरो सिक्स डिग्री से मैं अगर एक देशांतर एक डिग्री देशांतर से जाऊंगा तो ये जो समय होता है इन दोनों के बीच ये होता है चार मिनट का, कितने का, फोर मिनट का, यानी कि दो देशांतरों के बीच का जो समय होता है वो कितना माना जाता है, फोर मिनट, ठीक है। तो ऐसे ही करके यहाँ पे क्या होता है, समय मापा जाता है। और जो इंडिया है वो क्या है, इस साइड है ये, ठीक है, आपके ईस्ट साइड में। तो उत्तराखंड भी ऑब्वियसली बात है, देशांतर में कहाँ होगा, ईस्ट साइड, और अक्षांश में कहाँ होगा, नॉर्थ साइड, यानी उत्तर की साइड। अब बात करते हैं हम उत्तराखंड की अक्षांश और देशांतर पे। तो देखो जो उत्तराखंड की अक्षांशीय स्थिति वो है आपकी कितनी, 28 डिग्री 43 मिनट से लेके 31 डिग्री 27 मिनट नॉर्थ की साइड, यानी कि उत्तर की साइड, यानी कि जो ये वाला सबसे नीचे वाला पॉइंट है, देखो अक्षांश कहाँ होता है, नॉर्थ वाले साइड अक्षांश जो इक्वेटर है यहाँ से ऊपर के लिए जाएंगे ऐसे अक्षांश, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो ये वाला पॉइंट है नॉर्थ वाला साइड, ये है 28 डिग्री 43 मिनट, और जो 31 डिग्री 27 मिनट होगा वो वाला पॉइंट कहाँ होगा यहाँ पे, यानी कि 31 डिग्री 27 मिनट नॉर्थ। तो जो टोटल अक्षांश है उत्तराखंड के ये है 28 डिग्री 43 मिनट से लेके 31 डिग्री 27 मिनट तक, ठीक है। अब बात करेंगे देशांतर की। देखो देशांतर ऐसे चल रहे हैं, अगर भारत ईस्ट साइड है तो उत्तराखंड भी ईस्ट साइड होगा, तो ये ठीक है ऐसे करके। तो देखो जो ये वाला पोर्शन है उत्तराखंड का देशांतर में, ये है आपका 77 डिग्री 34 मिनट से लेके कहाँ तक है देशांतर आपके 81 डिग्री, ठीक है, जीरो टू मिनट तक, यानी कि जो ये वाला पोर्ट, ये वाला पार्ट उत्तराखंड का सबसे किनारे वाला, ये वाला आपका 77 डिग्री 34 मिनट पे, और जो ये सबसे लास्ट वाला पार्ट ये कितने पे, ये आपके इक्यासी डिग्री जीरो दो मिनट पे, ठीक है। ये आपकी उत्तराखंड के देशांतर और अक्षांश हो गए, ठीक है। अगर मैं बात करूं उत्तराखंड का कुल अक्षांश विस्तार कितना है, ठीक है, उत्तराखंड का कुल अक्षांश विस्तार मतलब अक्षांश टोटल कितना, कितना अक्षांश में उत्तराखंड का विस्तार है, यानी कि यहां से यहां तक जो उत्तराखंड के अक्षांश यहां तक वो टोटल कितने, वो आपके दो डिग्री चौवालीस मिनट, यानी कि 28 डिग्री 43 मिनट से लेकर 31 डिग्री 27 मिनट तक जाने पे जो उत्तराखंड का जो पूरा अक्षांश विस्तार आता है वो आता है आपका दो डिग्री चौवालीस मिनट, ठीक है।
अब बात करेंगे देशांतर विस्तार की, यानी सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से इक्यासी डिग्री दो मिनट तक जाने पर उत्तराखंड का जो टोटल देशांतर विस्तार है ये वाला, ये टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट, यानी कि three degree twenty eight minute, ठीक है। तो ये आपका टोटल अक्षांश और देशांतर विस्तार आपका हो गया उत्तराखंड का, ठीक है। अब हम बात करेंगे कुल क्षेत्रफल उत्तराखंड का। तो उत्तराखंड का जो क्षेत्रफल है वो आपका तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ पे स्क्वायर होना था, ठीक है, यानी कि five three four eight three kilometre square, ठीक है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है, भारत के कुल क्षेत्रफल का one point six nine percent, यानी कि जो भारत का टोटल क्षेत्रफल है उसका एक दशमलव छह नौ प्रतिशत है कौन, उत्तराखंड का क्षेत्रफल, जो कि उत्तराखंड का क्षेत्रफल कितना है, तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब बात करते हैं आगे क्षेत्रफल विस्तार, यानी कि जो लंबाई चौड़ाई उत्तराखंड की, ठीक है, जो उत्तराखंड है आपके क्या है, ये आपको दिख रहा होगा चतुर्भुज के जैसे, ठीक है। तो जो उत्तराखंड की लंबाई है पूर्व से लेके पश्चिम तक, यानी कि यहां से लेके उत्तराखंड की ये पूरी लंबाई कितनी है, ये है आपकी तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर, ठीक है। और उत्तर से दक्षिण तक, यानी कि यहां से लेके उत्तराखंड की जो सबसे नॉर्थन पॉइंट, सॉरी दक्षिणी पॉइंट है ये, मतलब यहां तक ये पूरी कितनी है, तीन सौ बीस किलोमीटर, ठीक है। पूर्व से पश्चिम कितनी लंबाई उत्तराखंड की, तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर, उत्तर से दक्षिण कितनी है, तीन सौ बीस किलोमीटर, ठीक है। तो ये हो गया आपका उत्तराखंड का विस्तार, ठीक है। अब बात करते हैं उत्तराखंड की सीमाओं की, कि उत्तराखंड की सीमा किस किस देश से, किस किस राज्य से लगती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं की, यानी कि जो उत्तराखंड है वो कितने देशों से सीमा बनाते हैं। तो देखो उत्तराखंड बनाता है आपके दो देशों से सीमा, ठीक है। तो वो दे, दो देश कौन से, देखो, ठीक है, वो दो देश हैं चीन और आपका नेपाल, ठीक है। एक देश कौन है, चीन है, और एक देश कौन है, नेपाल है, ठीक है। तो देखो जो ये है, ये थोड़ा जूम करके देखेंगे, ये यहां से लेके ये जो सीमा है उत्तराखंड की वो किससे साझा हो रही, चीन से। यहां से लेके जो ये पूरी है ये यहां तक, ये किससे साझा हो रही है, चीन। चीन यानी कि जो तिब्बत ऑक्यूपाई करा हुआ चीन है वो वाला हिस्सा, ठीक है, तिब्बत से। टोटल कितनी सीमा हो रही है, ये हो रही है थ्री फिफ्टी किलोमीटर, तीन सौ पचास किलोमीटर की सीमा उत्तराखंड साझा करता है चीन से, यहाँ से लेकर यहाँ तक। दूसरा देश कौन है, दूसरा देश है नेपाल। नेपाल से सीमा बनाता है ये, ये वाला जो हिस्सा है, यहाँ से काली नदी बहती, काली नदी क्या करती है, उत्तराखंड और नेपाल के सीमा बनाती है, ठीक है, सीमा बनाते हुए चलती है। तो ये जो पूरा यहाँ से लेकर ये और यहाँ तक है, ये है नेपाल। और नेपाल के साथ उत्तराखंड जो सीमा शेयर करता है वो दो सौ पिचहत्तर किलोमीटर की करता है। कितनी, दो सौ पिचहत्तर किलोमीटर की। अब देखो हम बात करेंगे चीन की, तो चीन के साथ जो उत्तराखंड सीमा शेयर कर रहा है वो टोटल मैंने कितना बताया था, 350 किलोमीटर। अब देखो अगर मैं कहूँ चीन के साथ उत्तराखंड के कितने जिल, कितने जिले सीमा साझा कर रहे हैं, तो देखो चीन के साथ उत्तराखंड के तीन जिले सीमा साझा कर रहे हैं। आप मैप में भी देख सकते हो, ये एक ये उत्तरकाशी, ठीक है, ये है चमोली दूसरा, और आपका तीसरा क्या, क्या आ गया, आपका तीसरा आ गया पिथौरागढ़, ये ठीक है, ये ठीक है आ गया पिथौरागढ़, ठीक है। तीन जिले क्या हो रही है, सीमा बना रही किससे, उत्तराखंड से, ठीक है। ये तीसरा कौन सा है, पिथौरागढ़, ठीक है। ये अब देखो अगर हम बात करेंगे नेपाल की कि नेपाल से कुल कितना सीमा बन रही, नेपाल से 275 किलोमीटर की सीमा बन रही है, ठीक है। और कितने जिले नेपाल से सीमा बना रहे हैं, देखो एक ये पिथौरागढ़ बना रहा है, एक ये चंपावत बना रहा है और एक उधम सिंह नगर, एक दो तीन, तो तीन जिले नेपाल से भी सीमा बना रहे हैं, ठीक है। अब तुम देख रहे होंगे कि सबसे ज्यादा सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा उत्तराखंड का कौन सा जिला बना रहा है, तो देखो ये पिथौरागढ़ चीन से भी बना रहे हैं और नेपाल से बना रहे हैं, तो पिथौरागढ़ क्या है, सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला जिला है किसका, उत्तराखंड का, ठीक है, जो दोनों देश से बनाता है, चीन से भी है और नेपाल से भी, ठीक है। अब हम आगे बात करेंगे अंतरराज्य सीमा यानी कि इंटर स्टेट बाउंड्री, ठीक है। तो देखो कितने स्टेट से उत्तराखंड की बाउंड्री लगती है, दो स्टेट से, ठीक है। वो दो राज्य कौन कौन से, वो दो राज्य आपके हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश। देखो ये हिस्सा हिमाचल प्रदेश है और ये नीचे वाला क्या है, उत्तर प्रदेश है। देखो यहाँ तक जो चीन था, ये नेपाल था यहाँ पे। अब देखो यहाँ से लेके जो ये सीमा बन रही है, ये यहाँ से लेके ये पूरा यहाँ तक, ये क्या है, हिमाचल प्रदेश। और यहाँ से लेके जो पूरी जो उत्तराखंड सीमा बना रहे हैं वो बना रहा है आपका उत्तर प्रदेश, जिससे उत्तराखंड सन 2000 में 9 नवंबर को अलग हुआ, ठीक है। ये ये आपका उत्तर प्रदेश वाला हिस्सा है और ये हिमाचल प्रदेश। अब सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। तो देखो मैप में दिखाई दे रहा होगा उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश के कुल कितने जिलों से सीमा बना रहे हैं, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड के कुल कितने जिलों से सीमा बना रहे हैं, दो जिलों से। देखो ये हिमा, हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री है, ये यहाँ से और यहाँ तक। तो कुल कौन कौन से जिले बना रहे हैं, एक तो ये उत्तरकाशी बना रहे हैं, दूसरा ये देहरादून बना रहे हैं, ठीक है। तो दो जिले उत्तराखंड के सीमा बना रहे किससे, हिमाचल प्रदेश। लेकिन अब अगर क्वेश्चन को थोड़ा टर्न किया जाए और ऐसा पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश के कुल कितने जिले सीमा बनाते किससे, उत्तराखंड से, तो ये क्या होगा आंसर, ठीक है। तो दोस्तों देखो उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश के तीन जिले किससे सीमा बनाते हैं, उत्तराखंड से। देखो तीन जिले कौन कौन से, तीन जिले हैं आपके किन्नौर, शिमला और सिरमौर। देखो यहाँ पे लिखा भी होगा नीचे, मैं आपको बाद में बता दूंगा। तो मैं बताता हूँ तीन जिले कौन कौन से। देखो एक ही जिला है ये वाला, ये आपका है किन्नौर, किन्नौर सुना होगा आपने, ठीक है। दूसरा जो ये वाला है यहाँ तक सीमा बनाता हुआ आपका शिमला, शिमला तो फेमस है, सबने सुना होगा शिमला के बारे में, ठीक है। अब जो तीसरा जिला है वो आपका सिरमौर, यानी कि ये वाला, ये वाला जो जिला है कौन सा है, सिरमौर। तो तीन जिले हैं जो सीमा बनाते हैं किससे? उत्तराखंड से, किसके? हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। तो देखो जो किन्नौर है वो किस, सिर्फ किससे सीमा बना रहे हैं? ये उत्तरकाशी सीमा बना रहे हैं सिर्फ। शिमला किससे बना रहा है? शिमला उत्तरकाशी और देहरादून दो जिले दोनों से सीमा बना रहे हैं। और सिरमौर किससे सीमा बना रहा है? सिरमौर से बना रहे हैं तो तुम्हारे किसका? देहरादून से, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश के तीन जिले उत्तराखंड से लग रहे हैं, उत्तराखंड, उत्तराखंड के दो जिले टी सॉरी उत्तरकाशी और देहरादून किससे लग रहे? हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। अब बात करते हैं हम आगे उत्तर प्रदेश की, ठीक है। बात किसकी करेंगे? उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले सीमा, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड के कुल कितने, ये थोड़े ये हिमाचल प्रदेश का देख लो, देहरादून शिमला और सिरमौर से बना रहा है और उत्तरकाशी किन्नौर और शिमला से बना रहा है, ठीक है। अब देखो उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं उत्तराखंड से और उत्तराखंड के कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं उत्तर प्रदेश से। देखो तो ये आपका है उत्तर प्रदेश, थोड़े इसको जूम आउट कर देते हैं, ठीक है। ये देखो ये है आपका उत्तराखंड का मैप और यहाँ पे हम देखेंगे थोड़ा उत्तर प्रदेश की स्थिति उत्तराखंड के साथ। देखो उत्तर प्रदेश ये है, ये वाला हिस्सा उत्तर प्रदेश जो सीमा बना रहा है उत्तराखंड से यहाँ से लेके यहाँ तक। तो देखो उत्तर प्रदेश के साथ उत्तराखंड के कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं? एक तो ये देहरादून बना रहा है, दूसरे हरिद्वार बना रहा है, तीसरा पौड़ी बना रहा है, चौथा नैनीताल बना रहा है, पांचवा उधम सिंह नगर बना रहा है। तो टोटल कितने जिले सीमा बना रहे हैं उत्तर प्रदेश के साथ उत्तराखंड के? पांच जिले, ठीक है। देखो अब पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश को कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं उत्तर उत्तराखंड से, तो उत्तर प्रदेश के जो टोटल सात जिले वो सीमा बनाते किससे? उत्तराखंड से, ठीक है। तो वो जिले देखो, ये देहरादून के साथ जो सीमा बनाएगा वो है सहारनपुर। उत्तर प्रदेश सॉरी हरिद्वार के साथ जो सीमा बनाएगा वो है एक तो आपका मुजफ्फरनगर है और एक आपका बिजनौर है। यहाँ के मुजफ्फरनगर और बिजनौर दो जिले ये हो गए, ठीक है। मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर और बिजनौर ये हरिद्वार के साथ सीमा बना रहे हैं। पौड़ी के साथ कौन बनाएगा? ये देखो बिजनौर और यहाँ पर मुरादाबाद है, पौड़ी के साथ बिजनौर और मुरादाबाद हो गई, ठीक है। अब आगे नैनीताल, नैनीताल के साथ कौन बनाता है? बिजनौर ही बना रहा है, ठीक है। और लास्ट जो जिला आता है वो है आपका उधम सिंह नगर। तो उधम सिंह नगर कितने? उधम सिंह नगर उत्तर प्रदेश के पांच जिलों के साथ सीमा बना रहा है, वो देखो कौन है, ठीक है। एक है आपका, ये इस साइड से हम बात करेंगे तो ये है आपका बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर। बिजनौर और मुरादाबाद ही हो गया, यहाँ पे आपका रामपुर हो गया, यहाँ पे आपका बरेली हो गया, और ये वाला हिस्सा जो होता है ये होता है पीलीभीत का। तो उधम सिंह नगर है जो सबसे ज़्यादा सीमा शेयर करता है किसके साथ? उत्तर प्रदेश के साथ। और उत्तर प्रदेश के पांच जिले हैं जो उधम सिंह नगर से लगते हैं। तो एक बार ये देख ले कौन कौन सा जिला किस किस से लग रहा है। देखो ये वाला यहाँ पे देहरादून से लग रहा है सहारनपुर, हरिद्वार से लग रहा है मुजफ्फरनगर और बिजनौर, पौड़ी से लग रहा है बिजनौर और मुरादाबाद, नैनीताल से लग रहा है आपका बिजनौर, यहाँ पे नैनीताल है, नैनीताल हो गया, ठीक है। और उधम सिंह नगर से लग रहा बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत, जो मैंने इस मैप में आपको बता दिया है, ठीक है। अब बात करते हैं आंतरिक जिलों की। दोस्तों जो आंतरिक जिले होते हैं वो क्या होते हैं? आंतरिक जिले वही जिले होते हैं जिनकी इंटरनल डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जिनकी सीमा ना तो किसी देश से लग रही है और ना तो किसी राज्य से लग रही है, यानी कि वो अपने राज्य के अंदर ही सीमा बना रहे हैं। तो यानी कि आंतरिक जिले, इस, इस मैप पे आप देख सकते हो ऐसे कौन से जिले हैं जिनकी सीमा ना तो किसी देश से लग रही है ना तो किसी राज्य से लग रही है। तो देखो एक है रुद्रप्रयाग हो गया, दूसरा टिहरी गढ़वाल हो गया, तीसरा बागेश्वर हो गया, चौथा अल्मोड़ा। ये चार जो जिले हैं रुद्रप्रयाग, टिहरी गढ़वाल, बागेश्वर और अल्मोड़ा, ये क्या है आपके आंतरिक जिले। इनकी सीमा ना तो किसी देश से लग रही है ना तो किसी राज्य से लग रही है। तो उत्तराखण्ड के कुल कितने आंतरिक जिले हैं? उत्तराखण्ड के आंतरिक जिले हैं चार, और वो कौन कौन से हैं? वो है आपके टिहरी, रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा और बागेश्वर, ठीक है। अब बात करते हैं उत्तराखण्ड को कितने मंडलों में बांटा गया है। तो ये सबको वैसे पता होगा, उत्तराखण्ड को दो मंडलों में बांटा गया है। एक मंडल है कुमाऊं मंडल, ये वाला, ये वाला है कुमाऊं, ठीक है, और ये वाला है गढ़वाल मंडल, ठीक है। तो गढ़वाल मंडल में सेवन डिस्ट्रिक्ट है, उत्तरकाशी, देहरादून, टिहरी, हरिद्वार, पौड़ी, चमोली, रुद्रप्रयाग। और जो कुमाऊं मंडल इसमें छह डिस्ट्रिक्ट है, पिथौरागढ़, बागेश्वर, अल्मोड़ा, नैनीताल, चंपावत और उधम सिंह नगर। अब देखो ये जो बाउंड्री है ये उत्तर, ये गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल की बाउंड्री है, ठीक है। ये अगर इसमें क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए कि कुमाऊं मंडल से उत्तरा, गढ़वाल, सॉरी, कुमाऊं मंडल से गढ़वाल मंडल के कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं, तो देखो इसमें दो जिले सीमा बना रहे हैं, एक तो पौड़ी, एक चमोली। और वैसे गढ़वाल मंडल से कुमाऊं मंडल के कुल कितने जिले सीमा बना रहे हैं, तो इसमें चार जिले बना रहे हैं। देखो एक पिथौरागढ़, बागेश्वर, अल्मोड़ा और नैनीताल, ये चार जिले गढ़वाल मंडल से सीमा बना रहे हैं, किसके? कुमाऊं मंडल के, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे कि उत्तराखण्ड का वो कौन सा जिला है जो सबसे ज्यादा जिलों के साथ सीमा बनाता है। देखो दोस्तों इस नक्शे में देखो, इस मैप में देखो, देखो तो पौड़ी ऐसा जिला है, ये पौड़ी गढ़वाल, जो सर्वाधिक सात जिलों से सीमा बनाते हैं। देखो एक हरिद्वार से बना रहा है, ये देहरादून से बना रहा है दो, टिहरी गढ़वाल से बना रहा है तीन, ये रुद्रप्रयाग से बना रहा है चार, चमोली से बना रहा है पांच, अल्मोड़ा से बना रहा है छह और नैनीताल से बना रहा है सात। देखो ये पौड़ी डिस्ट्रिक्ट सर्वाधिक सात जिलों से सीमा बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद चमोली और अल्मोड़ा, ये छह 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 डिस्ट्रिक्ट से सीमा बनाते हैं। जैसे चमोली देखो किस किस से बना रहा है, एक पौड़ी से बना रहा है, रुद्रप्रयाग से बना रहा है, पिथौरागढ़ तीन, बागेश्वर चार, अल्मोड़ा पांच और उत्तरकाशी छह, ठीक है। अल्मोड़ा किससे बना रहा है? नैनीताल, पौड़ी, चमोली, बागेश्वर, पिथौरागढ़, चंपावत छह, ठीक है। तो चमोली और अल्मोड़ा ऐसे जिले हैं जो छह छह जिलों के साथ सीमा बना रहे हैं, और सर्वाधिक जिलों से सीमा कौन बना रहे हैं? वह है आपका पौड़ी डिस्ट्रिक्ट, जो सर्वाधिक सात जिलों से सीमा बनाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहीं पे हमारा पहला टॉपिक खत्म होता है, उत्तराखण्ड की भौगोलिक स्थिति। तो दोस्तों अब चैनल को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करो, ठीक है। इसके बाद हमारे जो आगे की वीडियो लगातार इस पे आती रहेंगी, चाहे वो उत्तराखण्ड की ज्योग्राफी हो, उत्तराखण्ड की हिस्ट्री हो, हिंदी हो, जीके हो, इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, ज्योग्राफी हो, इंडियन ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी, सारा जो कंटेंट है जो आपके आगामी होने वाले पेपरों में आएगा, एग्जाम में आएगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, वो सारा आपको यहाँ पे फ्री मिलने वाला है। ठीक है, थैंक यू दोस्तों, आज की क्लास यहीं पे करते हैं ख़त्म।